स्वागर दोस्तों आपका आपको बताऊंगा कि घिजर का इस्टॉलेशन कैसे किया जाता है अगर आपका घिजर आप नया लेकर आये हैं या आपको पास जंगा नहीं है आपको अच्छे से फिट करवाना है और क्या कि चीज़े दुरूगी हुदी है तो मैं आज से आपको बताऊंगा और किस तरह से मस्बूती से आप डिजर को इस्टॉलेशन करवा सकते हैं या आपको इस बारे में आज हम बात करेंगे और मैं आपको पूरा एकुज़ेट बताऊंगा इसको कि कैसे कान किया जाता है और अगर आप हमारे चैनल में नहीं तो सब्सक्राइब कीचिए दोस्तों वीडियो को लाइक करना और हां दोस्तों वीडियो को पूरा देखना तागे आपके सब कुछ शमज में आज आगे में स्टेप बाई स्टेप एक चीज़ आपको बताने वाला हूं तो चलते हैं वीडियो की तरह पर तरह प्रणक्ती की तरह बताने वीडियो को बताने रियो ut Tokyo को ताथ अगा प्राइब का प्रतित ग ईहांगो नहां उकिए आपके सिक का बताने खशों is को तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इस तरह का दो फासनेट लेगा आएंगे यह मैं आपको दिखा जाता हूं इस तरीके का आता है फासनेट यह आडेमिम का यह आडेमिम के फासनेट पर हम यह पूरा लोहे का आता है और आप जो प्लास्टिक वाले आते हैं इससे गिजर को गिरने के चांसे उससे जादा रहते हैं और वो इतना मजबूत नहीं हो पाता जितना मजबूत ही होता है तो इसका यह जो पीछे स्टेंड आता है इसका हम नाप लेंगे यह साड़ा आइटिंच आता है पुरुष परहुष पर ठीक से वाटर लेवल से मार्क करके हम इसको वाँ पर लाएमिम जहांपर हम इसको हेंग करना है आप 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 झाल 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 तो फ्रेंट इस तरीए के दो वाल आते हैं ये इनलेट आउटलेट वाल होते हैं ये जो ठंकी में से कनेक्शन आ रहा है हमारे इसमें लगेगा और आउटलेट जो गिजर निकालना एक पाड़ी करन करके ये उसमें लगेगा तो ये आपको दोड़ दिख रहे होंगे तो इनलेट वाला कौन सा आउटलेट कौन सा बनाना है तो अब हम क्या करेंगे ये जो वाल है इस वाल के हम उपर हम टेप टेपलोल लाएंगे ताकि ये पानी लीग ना करें बिल्कुली इस तरीके से आप बाद झाड़ गानी इस वाला कॉ Mart हम एज ब शब लाएंगे इसनी शेती दानी knew पीट आपको यह वाला ही वाला कौन अब आप इसमों बताएं कि इनलेट और आउटलेट कौन सो होता है इनलेट भ्यू कलर का होता है जिसके अंदर ये एर निकलने की होती है ये इनलेट वाला पाईट होता है तो यानि जो टंकी में तब आनी आरा है वो हम इसके अंदर देंगे और यह रेड़ बाला आउट रेड़ होता है चोड़ा है यह बादा है चानल